जो देश हमारे सामने है वो एक आदर्श देश नहीं है वो एक रैशनल देश नहीं है और ऐसे में अगर वहां से कुछ इस तरह की कदम उठते हैं तो फिर हम उसके लिए किस हद तक तयार हैं ये सवाल रहेगा इस पर मैं जवाब दूँगी अपने एक्सपर्ट से भी लेकि कि हम ये समझ पाएं कि वाकए ये भी अपने आप में कितना एक चुनौती पून कामे कि आप हवा से हवा में मार करके एक विमान को गिरा रहे हैं F-16 बहुत ही उम्दा हवाइजाज है और काफी पराणी टेक्नलोजी के साथ शुरू हुआ था लेकिन अमेरिका इस टेक्नलोजी को अपडेट करता रहता है और जो पाकिसान के पास इस समय जो F-16 हैं वो अच्छी कौलिटी वाले हैं लेकिन अन्तमे बात वहीं आजाती है कि उनके जो पाइलेट है उनकी ट्रेनिंग कैसी है उनको उनके दिल में कितनी हवस है कि हम पुरा लड़ सकें या उनको उनके दिल में ये है कि हमें कहां लैन मिल जाएगी क्योंकि हम सर्विस में आ गए हैं सो बहुत अंतर है पाकिस्टानी पाइलिट की आइडिचूट में और इंडियन पाइलर्ट की एडिट्यूड पे जैसे मैं आपने कहा कि F-16 बिलकुल उंदा हवाइजाज है और हो सकता तो हम काफी ओफ़र आई थी है उसकी मैनिफेक्ट्रर से कि इंडिया भी खरीदे लेकिन अन्त में भारत वाशले उसको नहीं खरीदा और ट्रेनिंग की बात आती है कि उसकी उनकी ट्रेनिंग के किस लेवल पर है और ट्रेनिंग होती हुमन्स की यह अपने आपने बहुत हैं को आपक्त के जो ट्रेनिंग है वह बहुत ही अग्जाट्ली मेश जेंडरल एजएपी जैनी देखेंगे